सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपना ओरिजिनल aadhar card download करना चाहते हैं अपने Mobile फ़ोन से ऑनलाइन घर बैठे अपने Mobile फ़ोन से, तो किस तरह से आप कर सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने ओरिजिनल aadhar card को अपने Mobile फ़ोन से ही डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने Mobile के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको सर्च करना है aadhar card download. जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं aadhar card download मैंने यहाँ पे सर्च किया। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे सेकंड वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, get Aadhaar unique identification authority of India, इस ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जी हाँ दोस्तों, गेट आधार वाले जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन शो करेगा। अब आपको अपना aadhar card download करना है तो डाउनलोड आधार का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो सिंपल सा आपको डाउनलोड आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे आने के बाद डाउनलोड आधार का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों डाउनलोड आधार के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। अब दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ गया। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, aadhar card को डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड आधार का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद डाउनलोड आधार का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल सा आपको डाउनलोड आधार के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड आधार के ऑप्शन पे क्लिक करोगे अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको बोला जाएगा कि अपने aadhar card को डाउनलोड करने के लिए आधार नंबर डालकर aadhar card download करना चाहते हैं या enrollment id डालकर आप अपने aadhar card को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर वर्चुअल आईडी डालकर यहाँ पे aadhar card को डाउनलोड करना चाहते हो। उसके बाद आप जो भी सिलेक्ट करेंगे, जैसा कि यहाँ पे aadhar card का नंबर डालकर आप अपने aadhar card को डाउनलोड करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, इंटर आधार नंबर लिखा हुआ है, इसमें आपको अपना aadhar card का नंबर डाल देना है। उसके बाद इस कैप्चे को आपको इंटर कैप्चे में फिल कर देना है। अगर कैप्चा नहीं आता है तो समझ में नहीं आता है तो आपको यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन बना हुआ है, रिफ्रेश करेंगे आपको दूसरा कैप्चा आ जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या होगा, आधार नंबर कैप्चा डालकर सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैंने दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर डाल दिया, कैप्चा डाल दिया। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, सेंड ओटीपी का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे मेरा कैप्चा गलत हो चुका है तो मैं फिर से कैप्चा डाल देता हूँ। कैप्चा आपको सही से डालना है, उसका सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके aadhar card के साथ जो भी Mobile नंबर लिंक है, रजिस्टर्ड है, उस पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको दोस्तों यहाँ पे फिल करना होगा।
चलिए मेरे रजिस्टर्ड Mobile नंबर पर ओटीपी आ चुका है, मैं ओटीपी को कॉपी कर लिया हूँ। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, इंटर ओटीपी का एक ऑप्शन बना हुआ है, इसमें आपको ओटीपी डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद नीचे में देखिए वेरीफाई एंड डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओटीपी डालकर वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका दोस्तों यहाँ पर aadhar card download हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे मैं ओटीपी डाल चुका हूँ। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, वेरीफाई एंड डाउनलोड का ऑप्शन बना हुआ है, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपका aadhar card download हो जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में। जैसे ही आप वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा, तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपका aadhar card का पीडीएफ फाइल आपके Mobile में डाउनलोड हो जाएगा। आप देख सकते हैं congratulation your Aadhaar card has been successfully download. आपका aadhar card download हो चुका है, पर दोस्तों पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हुआ है। और जब उस पीडीएफ फाइल को आप ओपन करेंगे तो आपको पासवर्ड मांगा जाएगा। तो पासवर्ड आपको क्या डालना है मैं आपको बता दूं, यहाँ पे भी आपको एग्जांपल के हिसाब से बता रहा है। यहाँ पे दोस्तों अगर मान लीजिए आपका दोस्तों नाम राहुल है तो राहुल का first four digit capital letter में आपको लिख देना है। राहुल का फर्स्ट फोर डिजिट आपको कैपिटल लेटर में लिख देना है। उसके बाद जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, जैसे मान लीजिए 2000 आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आपको 2000 डाल देना है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह से आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना होगा पीडीएफ फाइल में। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे देखिए एग्जांपल में बताया गया कि अगर आपका नाम अनीस है तो अनीस का फोर डिजिट आपको डाल देना है, उसका डेट ऑफ बर्थ। अगर दोस्तों आपका उन्नीस सौ नवासी है तो उन्नीस सौ नवासी आपको डाल देना है, उसका पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा। तो एग्जाम्पल के हिसाब से यहाँ पे बताया गया है। तो अब आपको करना क्या होगा, ऊपर में आपको पीडीएफ फाइल में डाउनलोड करके दे दिया गया है। तो पीडीएफ फाइल किस तरह से आपको ओपन करना है मैं आपको बताता हूँ। पीडीएफ फाइल ओपन करने के लिए आपको करना क्या होगा, ऊपर में आप देख सकते हैं ऐसे करेंगे तो आपका यहाँ पे पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो चुका है। आपको करना क्या होगा, इस पर आपको टाइप करना है। यहाँ पे देखिए ई आधार का पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो चुका है, इस पर आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद जिस भी फॉर्मेट में यहाँ पे दोस्तों आप पीडीएफ फाइल ओपन करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड मांगा जाएगा अपने पीडीएफ फाइल का। तो पासवर्ड आपको किस तरह से बनाना है, जो भी आपके aadhar card में नाम है उसका first four digit capital letter में लिख देना है। उसका डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी है उसका दोस्तों यहाँ पे एयर आपको डाल देना है। उसके बाद ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैं अपना पासवर्ड डाल चुका हूँ। आपको करना क्या होगा, ओपन के ऑप्शन पे सिंपल सा आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका aadhar card यहाँ पे शो हो जाएगा। डाउनलोड जो किए वो दोस्तों यहाँ पे शो हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका दोस्तों enrollment id भी यहाँ पे शो करेगा और दोस्तों वर्चुअल आईडी भी यहाँ पे शो करेगा और दोस्तों यहाँ पे आपका aadhar card का नंबर भी शो करेगा और आपका एड्रेस भी यहाँ पे शो करेगा। तो यानी कि दोस्तों आपका aadhar card ओरिजिनल डाउनलोड हो चुका है। अब आप यहाँ पे दोस्तों सभी चीज़ यहाँ पे शो कर रहा है, enrolment ID, virtual ID, Aadhaar card का नंबर और दोस्तों आपका एड्रेस, सभी चीज़ आपका यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरह से आप अपने Mobile फ़ोन से ही ओरिजिनल aadhar card download कर सकते हैं।